हेलो बच्चों, आज हम बात करने जा रहे हैं इंटिग्रेशन पे अगर आपने अभी तक मेरा डिफ्रेंशेशन का वीडियो नहीं देखा है तो गूगल पे टाइप करें या यूटूब पे टाइप करें डिफ्रेंशेशन, फिजिक्स वाला और वीडियो को देखें, मैंने एक गंटे में डिफ्रेंशेशन के सारे कंसेट बताए हैं जो पे फिजिक्स में हमें यूज़ करते हैं तो आज बच्चों हम इंटिग्रेशन की बात करेंगे अब बच्चों पहली बात ही आती है कि integration हमें क्या use है क्यों लेगा integration क्यों समझना है तो इसका example देने के लिए हम आपको एक question देते हैं माल लीजे लिखा है s is equals to t square यह displacement है यह time है और मैं आपसे पूछूं कि velocity क्या है तो आप बोलो कि velocity क्या होती है ds by dt अगर आपने यह video नहीं देखा है कैसे velocity निकालते है तो पहले इसको देखें इस बात को भी समझें ds by dt त इसको हम differentiate कर देंगे तो आजाएगा 2t ठीक है में differentiation पता था बहर बढ़िया और velocity क्या होती है change in displacement upon change in time पर बच्चों मान लो हम आपको बोले v is equals to t square plus 1 और आप से पूछे हम displacement कितना होगा अब आप क्या करोगे अगर मैं displacement देता तो आप velocity निकाल लेते हैं ds by dt करके पर जब मैंने velocity दी और आप से displacement पूछा तो आपके पास कोई तरीका नहीं है भाई velocity क्या होती है ds by dt यानि displacement को differentiate कर दो पर यान velocity से displacement कैसे निकालें तो इस problem को solve करने के लिए हमें पढ़ना पड़ेगा integration see integration is the reverse process of differentiation reverse process of differentiation तो देखो पिछले वाला जो example दिया मैंने उसमें भी हमको reverse पीछे जाना था displacement से velocity निकालने के लिए क्या किया differentiation velocity से displacement निकालने के लिए करना पड़ेगा integration reverse process तो बच्चों integration के लिए हम स्टार्ट करते हैं कहानी एक ग्राफ से ये मालनो मेरे एक पाइस ग्राफ है y versus x का और ये ऐसा बना है मैं आप से कहूं xx के से तार आप ग्राफ का एरिया निकाले किसके साथ x axis के साथ ग्राफ का एरिया निकाले तो बड़ा असान है आप से एरिया निकाल दोगे तो बच्चों problem कब आएगी मान लो ये graph कुछ ऐसा हो जाए अब मैं बोलू x-axis के साथ इस graph का area बताईए अब आपके पास कोई math नहीं है जो ये काम कर पाए यहां में integration काम आता है और यहीं से integration start होता है नोट्स बनाएं, इसको बना लें मैं क्या करता हूँ यहां पे 17 स्ट्रिप काट लेका हूँ बहुत पतली से स्ट्रिप काट लूए यह लेंध बहुत छोटी है ऊप छोटी लेंध को हम क्या बोलते है dx यह एक से से बहुत छोटी लेंध को मुला dx और इस लेंध को Most कर दिया y1 मतलब यहाँ पर मैंने बोल दिया जो y की value है वो y1 है अब इस छोटी सी strip का आप area निकाल सकते हो area of strip इस पदली सी strip का area निकाल जा सकता है यह strip है इसकी length कितनी है बच्चों y1 और इसकी breadth कितनी है dx तो area क्या हो जाएगा length into breadth rectangle है तो y1 into dx इसी तरह से एक strip मैंने यहाँ काट लिए छोटी सी strip तो dx और length माली इसकी मैंने y2 कुछ change हो गया यह हो गया y2 इस वाली strip की area कितना होगा area of this strip ठीक है area of this strip will be y2 into dx length into breadth ऐसे ही करकर के मैंने कई पतली-पतली strips काटी और सबका area निकाल लिया इसका भी area इसका भी area इसका भी area इसका भी area पतली-पतली strips के area निकाले मैंने पतली-पतली strip बनाया और उनके area निकाले ठीक है जैसे यहाँ पर मैंने बोल लिया माल लो यह length हो गई कि मेरी पसमान लो y3 हो गई ठीक है कोई y4 हो गई इस तरह से सारी strip के area निकाल लिया और पतली-पतली strip काटके सबके area को निकालकर जोड दिया तो यह complete area आ जाएगा यहाँ एरिया जो हमें required है यहाँ पर वो हम कैसे निकाल सकते हैं कि सारी छोटी-छोटी-शोटी strip के area को जोड़ दे मतलब y1 dx को जोड दे y2 dx से उसको जोड दे y3 dx से और जोड़ते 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 आस तक सारी y dx को जोड़ अब बच्चों जोडने को हम बोलते हैं क्या submission तो submission करना है y legs का और y के नीचे लिख दिया n क्योंकि n की value कभी 1 है कभी 2 है कभी 3 है सारी पतली पतले strip को जोड़ेंगे तो पूरा area आ जाएगा तो मैं लिखा n को start करो 1 से और n को जाओ n तक किसी value तक यह आपका आगया area ठीक है पर अभी integration की बात नहीं आगी अब बच्चों इस submission में एक problem है problem समझाता हूँ जब इस strip का area आपने लिया तो आपने इसको complete rectangle माना जबकि ध्यान से देखो यह part तुमारा छूड गया इस part के बारे में बात नहीं करता है जो rectangle पर उपर है जैसे यहाँ पर देखो यह rectangle बनेगा और यह part छूट जाएगा यहाँ पर यह rectangle बना और यह थोड़ा सा part उपर छूट जाएगा तो हर बार हम देख रहे हैं थोड़ा थोड़ा part छूट जा रहा है और यह symbol लगाते हैं यह symbol curve को दिखा रहा मतलब integration यहाँ लिखेंगे y dx कहा से कहा करना है तो हम माल लेते हैं यहाँ x की value 0 है और यहाँ माल लेते हैं x की value कुछ x1 है तो x is equals to 0 से लेकर x is equals to x1 तक integrate कर देंगे तो हमें पूरा area मिल जाएगा मतलब integration क्या होता है y versus x graph का जो area होता है y versus x graph का जो area होता है जो x axis के साथ graph enclose करता है उसको बोलते हैं integration जैसे मैं बोलूं मुझे यहाँ से यहाँ तक का area चाहिए सिर्फ इतना area चाहिए कोई बात नहीं आप माल लो यहाँ x की value है x2 और यहाँ x की value है x3 x change हो रहा है तो आप लिकलो x is equals to x2 से लेके x is equals to x3 तक integrate कर दें y dx को तो पहली बात यह समझ में आई कि integration हमें देता है area of y versus x और differentiation देता था slope of y versus x differentiation देता था slope of y versus x integration देता है हमे area of y versus x very very important तो अभी आपको basic concept समझ में आया होगा integration y dx का मतलब क्या है graphically very good अब बच्चो जो integration है यह आपकी class 12th mathematics के कम से कम कुछ नहीं तो 3 chapters और at least 30 exercises cover करेगा ठीक है approximately 20 माल लो 20-25 exercise और हर exercise में 15-20 question 30 question तो आप समझ रहो यह बहुत बड़ा topic है maths का हम यहाँ पर उतना ही integration पढ़ाएंगे जितना हमको physics में use होगा और कुछ integration हम रास्ते में सीखेंगे अपनी journey में 11th की बीच में जब सवाल आएंगे तो बताएंगे दूसरी important बात हर function को differentiate आप कर सकते हो nearly हर function को सारे function differentiate भी नहीं होते पर integration कुछ particular function ही होते है जैसे मैं board पे कुछ भी लग दूँ तो उसको integrate करना possible नहीं है differentiate नहीं कर सकते हैं तो integration के लिए हम आपको सबसे पहले basic formula बताते हैं which is very important आप note करेंगे सबसे basic formula जहां से integration स्टार्ट होगा माई नीचे लिखा है y is equals to x की power n हमने कहां integrate करिए x की power n dx या आप ऐसे बोल लो पहले integrate करिए y dx तो y की जगा लिख दोगे x की power n dx का integration बच्चों इसका integration होता है x की power n plus 1 upon n plus 1 ठीक है n plus 1 upon n plus 1 अगर यहां कुछ लिखा है जैसे लिखा है 1 से 3 तो ऐसे ही ठीक है अगर कुछ नहीं लिखा बच्चों तो इसको हम बोलते हैं in definite integration कि कुछ definite नहीं है कहां से कहां integrate कर रहे हैं कितना area निकाल रहे हैं ये definite नहीं जब definite नहीं होता तो हम लिखते हैं साथ में plus c चलिए तो formula क्या है x की power n का x की power n प्लस 1 upon n प्लस 1 जैसे हम आपसे पूछें integration of x dx तो बच्चों x की power 1 है तो क्या हो जाएगा x की power 1 प्लस 1 2 और नीचे 1 प्लस 1 2 और साथ में लिख लो plus c जैसे बच्चों आपसे पूछें integration of x square dx तो x की power 2 है n प्लस 1 3 n प्लस 1 3 उपर क्या करना है n प्लस 1 नीचे भी n प्लस 1 जैसे हम आपसे पूछें under root x dx बच्चों under root x का मतलब x की power 1 by 2 dx लिख सकते हैं अब integrate करेंगे तो उपर x की power n प्लस 1 नीचे भी n प्लस 1 और साथ में लिख देंगे plus c यहाँ पर भी plus c plus c तब तब लिखना है जब यहाँ कुछ नहां लिखा हो जब range ना बताई हो जब limit ना बताई हो कहां से कहां integration हो रहा सबसे पहला formula x की power n इसमें बच्चों एक important बात यह है कि n should not be equal to minus 1 n की value minus 1 नहीं होनी चाहिए क्यों नहीं होनी चाहिए मालो n की value minus 1 लगती तो minus 1 plus 1 कितना हो जाएगा 0 and anything divided by 0 is not defined in maths तो n की value minus 1 नहीं होनी चाहिए और कुछ भी हो सकती है बस minus 1 नहीं हो जैसे हम आपसे बोलें आप हमें integrate करके तो integration of 1 by under root x dx बच्चों इसको आप क्या लिख सकते हो यह x की power half है उपर आएगा तो x की power minus half dx हो जाएगा इसको integrate करोगे x की power minus half plus 1 upon minus half plus 1 और साथ में plus c लिख लोगे x की cube हो, x की power 4 हो बाकी सब integrate हो जाएगा बस क्या नहीं होना चाहिए n की value minus 1 नहीं होनी चाहिए अच्छा बच्चों अगर minus 1 हो जाएगी तो क्या होगा जैसे माल लिजे हम बोलें x की power minus 1 dx का integration या exam में ऐसे आएगा 1 by x dx का integration तो बच्चों 1 by x dx का जो integration है वो है log mod x plus c mod इसलिए लगाया क्योंकि log के अंतर कभी भी negative number नहीं हो सकता log negative चीज़ का define नहीं है तो माल लोग 1 upon x और x की value negative होती तो इसलिए हमने mod लगा दिया कि यहाँ पे value कैसी रहे? positive x की power minus 1 dx क्या बन जाएगा log base e mod x plus c very easy अच्छा अगर आप याद करो तो differentiation में आपने देखा था कि log x को differentiate करने पर log x को differentiate करने पर 1 by x आता है देखा था log x का differentiation क्या होता है? 1 by x तो 1 by x का integration क्या हो गया? log x इसलिए मैंने बोला integration is the reverse process of differentiation तो formulas आज की class में जरूर note करें ठीक है? तहली class है तो आपको formulas जरूर note करने होंगे चलिए इसी x की power n पे एक सवाल और बताइए फिर आगे बढ़ते हैं integration of x की power 4bx क्या हो जाएगा बच्चों? x की power 4 plus 1 upon 4 plus 1 plus c तो power एक बढ़ा दो नीचे उसी number से divide कर दो और plus c लिग दो चीक है? तो x की power n dx का integration आपको याद हो जाना चाहिए x की power n plus 1 upon n plus 1 plus c ऐसे कर सकते हैं अभी यह मत सोचो कि differentiation में क्या था? उसको बाद में revise करना mix करोगे तो confused होगे ठीक है? अच्छा बच्चों अब बात आती है कि अगर limit लगी हो तो क्या करें? जैसे मालो लिखा हो x dx को integrate करना है 2 से लेकर 3 तक अब क्या करना है? तो बच्चों पहले तो इसको integrate करो तो यह x की power 1 है x की power 1 plus 1 नीचे भी 1 plus 1 कहा से कहा 2 से लेकर 3 तक अब क्या करना है? पहले x की जगा 3 रखो फिर minus लिखो फिर x की जगा 2 रखो चलिए लिखाते हैं पहले x की जगा 3 रखा तो 3 का square by 2 फिर minus लिखो फिर x की जगा 2 रखो 2 का square by 2 and that is the answer 9 minus 4 by 2 that is 5 by 4 इस बार plus c नहीं लिखेंगे जब limits दी हो तब plus c नहीं लिखना है तब कोई constant नहीं आएगा और जब limit ना दी हो तो constant आएगा इसको बच्चों बोलते हैं definite integration क्योंकि अब definite है कहां से कहां जाना है तो जब definite हो तक constant नहीं लिखना है जैसे बच्चों आपसे बोले integrate करिए आप x square dx from x is equals to 0 to x is equals to 3 तो आप integrate करोगे x की power 2 है 2 plus 1 नीचे भी 2 plus 1 0 से लेकर 3 तक पहले x की जगा 3 रखो 3 का cube by 3 फिर लगाओ minus फिर x की जगा 0 रखो 0 का cube by 3 तो 3 का cube 27 divided by 3 दो answer will be 9 और कोई constant c नहीं आएगा ठीक है तो clear हो रहा है कि कब c लगाना है और कब c न लगाके कोई दूसरी चीज़ करनी है ठीक है जैसे बच्चों हम आप से बोले कि आप integration of 1 by x dx करो x की value ले लो 2 से लेकर 5 तर तो आप बोलोगे 1 by x ये तो वही case है कौन सा? integration of x की power minus 1 dx वाला इस case में क्या answer आना चाहिए? इस case में answer आना चाहिए log mod x और कहा से कहा 2 से लेकर 5 तो पहले x की जगा 5 रखो तो log 5 अब तो mod की ज़र्वत ने क्योंकि 5 तो positive भी है minus log x की जगा 2 रख दो log a minus log b log a बटे b बन जाएदा तो clear हो रही है बात कि इसको definite बोलते हैं इसमें plus c नहीं लगाते और जब limit ना दी हो तो plus c लगाते हैं तो बच्चों first and foremost formula आपने पढ़ा integration of x की पार n dx x की पार n plus 1 upon n plus 1 plus c इसी में आपने exception पढ़ा कि n की value minus 1 नहीं होनी चाहिए यदि n की value minus होगी तो क्या बनेगा n की value अगर minus 1 होई x की पार minus 1 dx इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं 1 by x dx और इसका integration आएगा log mod x plus c अब तीसे formula पर आते हैं बच्चों integration of e की power x dx e की power x का differentiation क्या था e की power x तो इसका integration भी क्या होगा e की power x plus c इसका differentiation ये तो इसका integration ये reverse process है इस दूसरे का तो ये तीन बहुत ही basic formula है सबसे कहले आपको ये आजाएं अब इन से जुड़ते हुए formula question number 4 जो की कुछ अलग नहीं है जैसे हम आपसे बुले integration of dx बताईए कुछ नहीं दिखा तो ये integration of dx को आप ये लिख सकते हो x की power 0 dx अब ये इसी form में चला गया ये n हो गया और n-1 भी नहीं है तो आप लिखो के x की power 0 plus 1 नीचे भी 0 plus 1 plus c लिखेंगे चिक है तो x आजाएगा answer तो आप याद रखो की integration of dx बत्चों x होता है although ये सब कर सकते हो पर छोटी छोटी बातें याद होना भी बहुत जरूरी है तो formula number 4 is very important integration of dx is equals to x और साथ में लगा दो plus c अगर limit नहीं लिखी तो ठीक है नेक्स चीज़ आपको बताते है number 5 ठीक है वहाँ पे include कर देंगे integration of मालो लिखा हो 2x square dx अब जब साथ में कोई चीज़ multiply हो रही हो तो उस चीज़ को बाहर ले लो integration of x square dx अब 2 கो बाहर रहो x की पावर 2 तो x की पावर 2 प्लस 1 अपान 2 प्लस 1 प्लस c तो जो भी चीज़ multiply हो रही हो उसको बाहर कर दो और उसके बाद integrate कर दो जैसे next question integration of 3 dx तो बच्चों जो चीज multiply हो रही है उसको बाहर कर दो integration of dx कितना होता है x होता है तो हमारा आ गया 3x plus c तो इतनी बातों को note करें बहुत basic चीज़ें बताइं अब चलो कुछ formula और देख लेते हैं integration पे ठीक है ये समझ में आ गया जो भी चीज multiply हो रही है constant चीज़ तो उसको बाहर और integrate कर लो जैसे हम पुछे integration of 5bx क्या होगा तो 5 बाहर आ जाएगा dx का integration x plus c कर लेगे तो बच्चों ये basic basic formula हम आपको बता दिये integration है अब कुछ और formula हम आपको बता देते हैं और formula बच्चों integration बहुत सारी बनेगे और अभी आपको सारे formula याद करने की जरूद भी नहीं with passage of time धीमे धीमे formulas याद होगे अभी हम एक list of formula आपको देने जा रहे हैं उस list of formula को आप हो सके तो print out निकाल लीजे या अपने notes में लिख लीजे उसको भाड़के अपने घर में चिपका लीजे और रोज उसको पढ़ते जाएं चीक है चली अभी list दिखाते हैं पहले हम कुछ पढ़ा दे आँको चले list पहले दिखाते हैं तो यह list देख लीजा तो आपने list देख ली फॉम्लेस के अब जैसे हमें कुछ चीजे समझाना चाहेंगे integration of sin x dx तो बच्चो sin x का integration होता है minus cos x प्लस c लगा दिए अब आप याप करो cos x का differentiation होता था minus sin x यानि minus cos x अगर लिखा है cos x का differentiation क्या होगा minus sin x और एक minus all लगा है minus minus plus मतलब इस चीज का differentiation करोगे तो ये चीज आएगी और उसका integration करोगे तो ये चीज आएगी थोड़ा सा इसमें change हुआ है sin x का differentiation होता था cos x और sin x का integration होता है minus cos x बस ये दो चीज यान रखो sin x का differentiation में cos x और integration में minus cos x जैसे integration cos x dx आपने भी देखा कितना आ रहा है sin x plus c और याद हो cos x का differentiation था minus sin x तो ये change है तो मैं कहूंगा सिर्फ आप एक चीज याद रखो ये वाली क्या? कि sin x को जब हम differentiate करते हैं बस ये चीज याद रखो तो answer आता है cos x बस इतना याद रखो बाकी सब हो जाएगा अब sin x को integrate करोगे तो minus cos x आजएगा cos x को differentiate करोगे तो minus sin x आजएगा cos x को integrate करोगे तो sin x आजएगा मतलब उल्टा फिल्टा करते जाना जैसे बस ये याद रखो sin x का differentiation cos x अब integration of sin x करेंगे तो differentiation of cos x is minus sin x तो integration क्या हो जाएगा plus sin x ठीक है तो इसमें से कोई एक formula अच्छे से आपको याद हो जाना चाहिए तो ये basic हो गया इसके बाद treatment matrix में formulas की कमी नहीं है जैसे बहुत ही आपको असान चीज़ में याद कराऊं कि tan x का differentiation क्या होता था ठीक है बस example दे रहा हूँ तो tan x का differentiation होता था sex square x अब मैं आपसे पूछूँ कि sex square x dx का integration क्या होगा तो वापस आजाएंगे tan x plus c रित देंगे जैसे आपको अगर याद हो कि cosec x का differentiation क्या होता था याद है क्या cosec x का differentiation मुश्किल है जाएंगा चली मैं बताता हूँ होता था minus cosec x cortex अब आपसे मैं पूछूँ integration of cosec x cortex क्या हो जाएगा तो आप लिग दोगे minus cosec x plus c just reverse process है ठीक है तो इतना जाने के बाद कुछ formulae देखने के बाद मैं आपको अगली चीज जो पढ़ाऊंगा बच्चों वह है algebra of integration algebra of integration ठीक है एडीशन को कैसे tackle करना है multiplication को कैसे tackle करना है इसके बारे में बात करते हैं तो बात करते हैं algebra of integration की तो पहले बात करते हैं addition या subtraction कि दो function add या subtract हो रहे हो तब कैसे integration करना है जैसे हमसे बोला y is equals to x square plus 1 by x को आप integrate करो तो आप लिखोगे integration of y dx फिर आप लिखोगे integration of x square plus 1 by x और इस पूरे का integration अब करना क्या है एक एक को अलग अलग कर लो तो मैंने लिख लिया x square dx plus 1 by x dx और दोनों को अलग अलग integrate कर लो इस dx को इसमें भी दे दो इसमें भी integration का symbol दोनों में डाल दो और दोनों को अलग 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 integrate कर लो बच्चो x square का integration x की power n plus 1 upon n plus 1 और 1 by x का integration बार बार बता रहा हूं log mod x और 7 में क्या लग जाएगा plus c constant लग जाएगा ठीक है तो करना क्या है सबको अलग अलग करके integrate कर देना है जैसे मानलों के एक सवाल वाले रहते हैं y is equals to e की power x plus sin x plus root x हमसे कहा है integrate करो तो integration of y dx is equals to integration of e की power x dx plus sin x dx plus under root x dx सबको अलग अलग integrate कर लो e की power x का integration e की power x sin x का क्या था minus cos x और root x को क्या समझ सकते हो बच्चों ये हो किया x की power half तो x की power half plus 1 और नीचे भी half plus 1 और last में plus c मतलब अलग अलग सबको integrate कर दो यही है addition या subtraction की technique ठीक फिर आता है बच्चों algebra of integration में multiplication और बच्चों ये part हम complete नहीं कर सकते हैं सिफ आपको समझा सकते हैं कुछ example करा सकते हैं क्योंकि मैंने बुला integration एक बहुत बड़ा सा अगड़ है तो कुछ आपको हम basic समझा सकते हैं जैसे हमसे लिखा हो u b मतलब दो function multiply हो रहा हूं example x multiplied by sin x हमसे किसी ने कहा x sin x को integrate करो अब sin x होता तो integration minus cos x x होता integration तो x square by 2 अब दोनों multiply हो रहे हैं तो बच्चों multiply होने का case देखो integration of u v आपको करना क्या है u को बाहर रखो integration of v dx minus अब सुनना u को differentiate करो du by dx integration of v dx पहले इस formula को अपने notes में आप डालें कि इसको हम एक चीज़ और बोलते हैं क्या बोलते हैं इसको हम integration by parts integration by parts integration by parts करने का तरीका यह होता है कि u को बाहर करो integration of v dx minus integration फिर bracket में आओ u को differentiate करो du by dx फिर integration v dx bracket close और यहां तो पिलगेगा एक dx और पूरे का integration करो कि u v में से पहले एक को बाहर ले लो u को फिर integration करो v dx minus फिर integration का symbol लगाके एक बड़ा सा bracket फिर u को differentiate du by dx फिर integration of v dx और पूरे close करके dx ति इसको जरूर से note करने पहले ठीक हैं चलिए मैं इसको उपर लिख देता हूँ और फिर इसको कुछ questions कर लेते हैं तो यहां पर मैं इस पांड़े को लिख देता हूँ अगर u v को integrate करना है with respect to dx तो हम u को बाहर लेंगे integration of v dx फिर minus का symbol लगाएंगे फिर integration का symbol लगाएंगे अब लिखेंगे du by dx फिर integration of v dx पूरे को ब्रैकेट पर close करेंगे और लिखेंगे dx तो इतनी बात आप भी copy में note कर लें अब definitely यह तो वीडियो देख याद नहीं रहेगी ठीक लिख लिया होगा आप चलिए अब करते हैं x sin x का integration with respect to dx चलिए start करते हैं तो मैंने x को बाहर ले लिया u को बाहर integration of sin x dx ठीक है माइनस अब differentiate करना है किसको पहले function को u को पहला function कौन है x तो मैंने लिखा dx by dx x को differentiate कर दिया फिर integrate करना है v को v कौन है sin x sin x dx और इस पूरे के बाहर लिख दिया dx ठीक है अब x अब बच्चों sin x का integration क्या होता है minus cos x ठीक है ये बावाल खतम minus dx by dx 1 by x का differentiation u क्या है x x का differentiation क्या होता है 1 तो ये 1 आ गया sin x dx का integration minus cos x ठीक है और साथ में लिखा है dx ये हो क्या minus x cos x minus अब ये minus बाहर ले लो plus हो जाएगा cos x का integration बच्चों cos x का integration होता है sin x और साथ में लिख लेंगे plus c तो ये integration complete हो गया cos x का integration sin x ठीक है तो थोड़ी बहुत values याद रखनी जरूरी है एक और इसी पर example ले ले लेते हैं किसको भी लेना है और इसके लिए एक principle है i late principle ये principle बताता है कि u किसको लेना है u किसको लेना है इन दोन में से u कौन बनेगा i मतलब होता है inverse function अगर कहीं कोई inverse function देखे inverse मतलब sin inverse x cos inverse x तो इनको u लो l का मतलब होता है logarithmic अगर कोई logarithmic function बनता है तो उसको यह जो a का मतलब algebra algebra मतलब x मिल जाए root x मिल जाए x square मिल जाए t का मतलब trigonometric sin x cos x और e का मतलब exponential ठीक है तो इन में से सबसे पहले कौन आता है i फिर l फिर a फिर t फिर e तो u उसको लेना जो पहले आए देखो यहाँ पे x है x मतलब algebra और e की power x है मतलब exponential अब देखो इन दोनों में से पहले कौन आ रहा तो पहले algebraic आ रहा तो इसलिए x को क्या मानेंगे u और e की power x को क्या मानेंगे v यसे पिछली बार देखो क्या था x sin x तो मैंने आपको बिना बताए x क्या था algebraic और sin x क्या था trigonometric तो मैंने आपको बिना बताए x को देखो u लिया था क्योंकि algebraic पहले आता है तो यहाँ पे आपको x को u लेना पड़ेगा ठीक है चलिए यह सका integrate करें integration of x e x e की par x dx तो x को बाहर किया integration of e की par x dx minus इसका differentiation dx by dx integration of e की par x dx और पूरर के आगे लिख लिया dx x e की par x का integration e की par x minus dx by dx कितना होगा 1 होगा e की par x का integration e की par x और साथ में dx x e की par x X-E की पार X का integration E की पार X प्लस C एसे करने हैं इसी integration by part वाले तरीके से हम आप कोई बहुत खास चीज़ सिखा रही है कि log X को कैसे integrate करें 1 by X को integrate करते हैं तो log X आता है log X को कैसे integrate करें तो बच्चो log X को integrate करने के लिए हम क्या तर्फते हैं से कहा log x को integrate करो, तो इसको हम यह लिख सकते हैं, one multiplied by log x, लिख सकते हैं, अब देखो यह logarithmic हो गया, और one कहां आएगा, algebra में आता है, one algebraic हो गया, और यह logarithmic, पहले कौन आ रहा है, पहले logarithmic, तो यह u बनेगा, यह भी, तो चलिए, लिख लेते हैं, log x, और यहां लिख लिया one, अब तरीका क्या है, u को बाहर करो, बाहर किया, integration of v dx, मतलब one dx, minus, du by dx, यह u है, यानि differentiation of log x, with respect to x, integration of v dx, लिखान है, one dx, और पूरे के बाहर एक लगा लिया, dx, अब यह हो गया, log x, integration of dx, क्या होता है, आपको सिखाया मैंने, x आता है, minus, log x का differentiation x के respect में, log x का differentiation one by x, क्योंकि one by x का integration log x, फिर dx, dx का integration x, पूरे के बाहर लगा है, dx, तो x से x मर गया, one बचा, तो पाइनली लिखेंगे हम वहाँ क्या बचा, x log x, minus, dx का integration, x बागी सब तो cancel हो गया, तो x log x, minus x, चीक है, तो बेटर होगा, आप log x का integration याद भी रखो, सभी लोग याद रखते हैं, log x का integration होता है, x log x, minus x, तो इसको अपनी copy में उपल लिख लो, या notes में कहीं लिख लो, कि log x का integration है, x log x, minus x, और करने का तरीका यही, I-Late principles है, x log x, minus x, तो बच्चों इस तरह जैसे question तो बहुत बन सकते हैं, बस आपको ये method आना चाहिए, principle समझ में आना चाहिए, questions रिपीट करके एक बार देख लीजेगा, अगर नहीं समझ में आया method, ये खाए ये principle, अब बच्चों कुछ इस टाइपी चीज़ें आपको बताता हूँ, जैसे आप से कहा integration of sin 2x ठीक, आपने माल लिया ये x था और यहाँ पैसा कर लिया, अब ये चीज़ x तो है नहीं, तो इसको आपने x माना है, एक काम करो, इसके differentiation से इसको divide कर दो, 2x को differentiate करो को क्या आएगा, तो 2 से divide कर लिया, एक और example लेते हैं, टेंशन मतलो, जैसे रिखा है e की पार 4x, और हमसे तो तुमने x माना है, तो इसके differentiation से divide कर दो, 4x का differentiation 4, चलो एक और example लेते हैं, जैसे integration of, जहां से देखना, cos x square plus 1, dx, cos x का integration होता है, plus sin x, ठीक है, तो ये पूरा x मान लिया, तो हो जाएगा sin x square plus 1, अब ये x तो है नहीं, तो इस पूरे की differentiation से इसको divide कर दो, तो x square plus 1 का differentiation, 2x, 1 का differentiation, 0, और साथ में plus c तीनों में लगेगा, plus c, plus c, क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि कोई limit नहीं लिखी है, अब समझ में आ रही है चीज, जैसे हमसे कहा, integrate करिए, integrate करिए, जैसे हमसे बोला, sin x square plus e की part x, dx, तो आप क्या करो, आप sin x का integration जानते हो, minus cos x square plus e x, अब यह x तो है नहीं पूरा, तो इसके differentiation से divide कर दो, x square का differentiation, 2x, e की part x का, e की part x, ठीक है, समझ में आ रहा है, तो इस तरह से differentiate करना है, integrate करना पड़ेगा, अगर x की जगा, कोई दूसरा time आपको दिख जाए, ठीक है, clear हो गया, बच्चों इसके बाद integration यहां खतम नहीं होता, क्योंकि integration कभी खतम नहीं होता, बहुत से form है, जैसे आपको कुछ example में, substitution form का दिखा दूँ, कुछ example, substitution form का, ठीक है, तो integration में जित्ती information दे रहें, इस ती ले के आगे बढ़ जाईए, फिर दीमें दीमें syllabus में और चीज़ें देगी, substitution form में बच्चों क्या है, जैसे मालूम लिखें, x upon 1 plus x square को आप integrate करो, with respect to dx, अब आपको लग रहा है, यह u by v form है, पर integration में कोई u by v form नहीं होता, वो differentiation में था, अब इसके लिए एक substitution method है, क्या है, ध्यान देना, अगर मैं बोलूँ कि 1 plus x square को में t मालूँ, अगर मैं 1 plus x square को t मालूँ, अब मुझे बताओ, ऐसे लिख सकते हैं, t is equals to 1 plus x square, अब मुझे बताओ, dt by dx, कितना होगा, इसको differentiate कर दो, 1 का differentiation 0, x square का 2x, यहां से आब dt is equals to बोल सकते हो, 2x dx, चीक है, अब आओ यहां से, उपर लिखा है x dx, तो x dx क्या बन जाएगा, dt by 2, x dx को क्या लिख सकते हो, dt by 2, और 1 plus x square को क्या माना है, t, तो यह हो गया t, अब यहां से 1 by 2 बाहर, integration of dt by t, यानि 1 by t, और 1 by t का integration क्या होगा बच्चों, log t, by 1 by x का log x, तो 1 by t का log t plus c, अब t है क्या, 1 plus x square, तो half log 1 plus x square plus c, तो बहुत से तरीके के integration होते हैं, यह just एक example दिया है मैंने, ठीक है, जैसे एक example और दे देता हूँ, तो यह चीज़ आपको और clear हो जाएगी, जो अभी अभी मैंने किया, same यही चीज़ और clear हो जाएगी, मालो हमसे कहा कि sin x minus cos x upon sin x plus cos x dx को integrate करो, अब आपको कोई तरीका नहीं पता है, इसको integrate करनेगा, पर मैं आपको बताता हूँ, अगर sin x plus cos x को हम t मालें, तो t is equal to sin x plus cos x, अब ज़रा t को differentiate कर दो, dt by dx is equal to sin x का differentiation minus cos x, cos x का differentiation sin x, तो हम बोल सकते हैं, dt is equal to sin x minus cos x into dx, अब देखो, उपर क्या लिखा है, sin x minus cos x into dx, तो उपर की जगा हम dt लिख सकते हैं, और नीचे sin x plus cos x क्या बन गया, t बन गया, dt by t का integration, log t plus c, फिटी की जगा value पुट कर दो, log, क्या है अपने पास, sin x plus cos x plus c, तो यह ज़र एक example था बच्चों, इसके बहुत से example हैं substitution form के, तो इसका कोई दूसरा वीडियो ले आएंगे बीच में, या इसलिए बस के बीच में भी example मिलते रहेंगे, तब तक पढ़ते रहें, अगले वीडियो में हम आपका इसका application बताएंगे, motion in a straight line में,